जब भी कौई धमाकिदार फिल्म सामने हाती है तो उस धमाकिदार फिल्म का रिस्पॉंस हम तक तो देरी से पहुंचता है लेकिन mid서 अगर हमें फिल्म देखने का इतजार नहीं होता तो फिर उनका क्या हाल होता होगा जिनों ने इस film में काम किया है, जी हाँ, मैं बात कर रहे हूँ अक्टर्स की, इस वक्त बॉक्स आफिस पर च्छा गई है, आते ही ड्रिपल आर, ड्रिपल आर जैसे ही रिलीज हुई है, वैसे ही सभी लोग इस film को जाकर देखना चाते हैं, as soon as possible, लेकिन मैं आपको बता दू कि रामचरन खुद पहुँचे है थेटर्स तक जी हा, पहले शो की पहली स्क्रीनिंग जब रखी गई, जब फर्स डे फर्स शो रखा था, उस वक्त तुरंथी सुभा सुभा हाइदरबाद के एक थेटर में पहुँचे है रामचरन और लाइव जनता का रियाक्शन उनों ने देखा, जिसकी तस्वीरे बॉक्स ऑफिस पर, बेसिकली, मीडिया पर हर तरफ बायर हो चुकी है, तो हम आप तक को तस्वीरे लेकर आ गए है, वल हलो गाइस और वेल्कम चूँ, फीफा फूस मैं हूँ जोती नहाख, हम सभी जाते हैं कि रामचरन जूनियर एंटिया में पहुंचें क्योंकि कई ना की रिपोर्स तो बाद में आती है, बॉक्स ऑफिस रिपोर्स बाद में आता है, लेकिन जब आप सामने देखते हो कि मेरी फिर्म को इतना अच्छा रस्पांस मिल रहा है, तो वही दिल जो है, वो गार्डन हो जाता है, और इसलिए मैं चलि में जनता जो है, वो लगातार चिलाती हुई नजर आई है, जनता क्यों चिलाई है, भाई सब ने चीक चीक कर एक ही आवाज लगाई है, और का है, ये रामचरन के करियर की बेस्ट परफॉर्मेंस है, इसी बारे में ट्वीट करते हुए, एक सोशल मिडिया पोर्टल लिख जा रहा है कि रामचरन और जूनियर एंटियार के करियर की बेस्ट परफॉर्मेंस है, वेल आपको इस पर क्या है कहना और इन तस्वीरों पर क्या कहेंगे, बताएए कज़र।